हेलो प्यारे बच्चों, आज का हम लोगों का टॉपिक है यहाँ पर रेक्टिफायर्स हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो रेक्टिफायर्स आपका सेमीकंडक्टर चैप्टर के अंदर एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक होता है। रेक्टिफायर एक डिवाइस होती है जो कि पीएन जंक्शन की हेल्प से हम लोग बनाते हैं और इसका काम होता है बेसिकली अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट के अंदर कन्वर्ट करना, ठीक है। तो हम लोगों ने पढ़ा है कि जैसे अल्टरनेटिंग करंट क्या होता है, एक ऐसा करंट जो समय के साथ अपना magnitude as well as direction लगातार क्या करे, चेंज करे, उसको हम क्या बोलते हैं, अल्टरनेटिंग करंट। और डायरेक्ट करंट हम लोग जानते हैं कि डायरेक्ट करंट क्या है, जिसका magnitude as well as direction दोनों क्या रहे हैं यहाँ पर कांस्टेंट। तो ये आपका लेट्स से कि ये एग्जांपल है किसका, डायरेक्ट करंट का, वेवफॉर्म का, और ये क्या है आपका एक अल्टरनेटिंग करंट का। तो अगर हमको इस अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करना है तो इसके लिए हम लोग डिवाइस जो यूज करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, रेक्टिफायर। और इस प्रोसेस को एसी से डीसी कन्वर्जन की जो प्रोसेस होती है इसको हम क्या बोलते हैं, रेक्टिफिकेशन। नाउ मेन क्वेश्चन ये आता है कि ऐसा क्या, क्या नीड है कि हमको अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करना है। तो देखिए दोस्तों, हमारे घरों में जो सप्लाई होता है करंट का, वोल्टेज का, वो कैसा होता है, अल्टरनेटिंग नेचर का होता है। लेकिन हमारा जो मोबाइल फ़ोन है या ऐसी कोई भी डिवाइस जिसको हम लोग चार्ज कर रहे हैं, ठीक है, तो वो किसके ऊपर काम कर रही है, डीसी के ऊपर। तो अब अगर मुझे घर में जो सप्लाई आ रहा है उससे अगर कुछ ऐसी डिवाइस को ऑपरेट करना है जो डीसी पे काम करती है, तो मुझे बीच में क्या चाहिएगा, एक रेक्टिफायर। जो रेक्टिफायर हमको क्या करके दे, इस एसी को डीसी के अंदर कन्वर्ट करके दे, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेक्टिफायर, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो दो तरह के रेक्टिफायर्स होते हैं आपके, एक होता है आपका हाफ वेव Rectifier, एक होता है आपका Full Wave Rectifier. तो पूरा कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पर आपको दूंगा कि कैसे काम करता है, कौन-कौन से डिवाइसेस इसके अंदर यूज करते हैं। एंड तक आप बने रहिएगा और वीडियो को अगर, आ, आ, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए पहला देखते हैं अपन Half Wave Rectifier, एक होता है आपका Full Wave Rectifier. नाम से क्लियर है, Half Wave Rectifier का मतलब क्या होगा, जो इस अल्टरनेटिंग करंट की आधी वेव को कन्वर्ट करे उसको हम क्या बोलेंगे, Half Wave Rectifier. सिमिलरली ऐसा रेक्टिफायर जो इसकी फुल वेव को कन्वर्ट करे उसको हम क्या बोलने वाले हैं, Full Wave Rectifier. अब देखिए इसका कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, बड़ा सिंपल सा एक कंस्ट्रक्शन होगा। यहाँ पर हमारे पास एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। ट्रांसफार्मर क्या होता है, एक ऐसी डिवाइस जो क्या करती है, एसी के लेवल को कम या ज़्यादा करती है। मतलब कि 230 वोल्ट को अगर मान लो 5 वोल्ट में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना, तो हम लोग किसका यूज़ कर सकते हैं, ट्रांसफार्मर का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखो ये आपका क्या है, ट्रांसफार्मर है। ट्रांसफार्मर के एक एंड पर, एक वायर पर हमने लगा दिया डायोड, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, PN junction diode. PN junction diode का जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरह से होता है, ये इसका पी पार्ट है, ये इसका एन पार्ट है। तो अगर आपने पीएन जंक्शन नहीं पढ़ा हुआ है तो मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा कि कैसे काम करता है। ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि क्या है, यूनिडायरेक्शनल। जैसे हमारे पास एक रेजिस्टेंस होता है, ये क्या होता है, बाई डायरेक्शनल। बाई डायरेक्शनल का मतलब क्या होता है कि अगर मान लो मैं यहाँ पर पॉजिटिव और यहाँ नेगेटिव लगाऊँ तो इसमें करंट ऐसा फ्लो होने लग जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसकी पोलैरिटी को रिवर्स कर दूं तो करंट की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, रिवर्स। मतलब कि दोनों डायरेक्शन में क्या कर रहा है, करंट के फ्लो को अलाउ कर रहा है। लेकिन पीएन जंक्शन एक सेमीकंडक्टर डायोड होता है, डिवाइस होती है जो क्या करती है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में करंट को अलाउ करती है। कब अलाउ करेगी, जब पी को हम पॉजिटिव से कनेक्ट करें और एन को हम क्या करें, नेगेटिव से कनेक्ट करें। तो जब पी पॉजिटिव से और एन नेगेटिव से कनेक्ट होगा तो उस केस में तो इसके अंदर करंट फ्लो करेगा।
लेकिन अगर हमने इसका उल्टा कर दिया, मतलब कि एन को नेगेटिव से कनेक्ट किया और पी को पॉजिटिव से कनेक्ट किया, तो इस केस में यहाँ पर कोई भी करंट फ्लो नहीं करता। तो ये क्या होती है आपकी एक यूनिडायरेक्शनल डिवाइस। तो यहाँ पर हमने एक डायोड लगा दिया, यहाँ पर हमारे पास एक रेजिस्टेंस है और इस रेजिस्टेंस से हम लोग क्या लेने वाले हैं, बाहर आउटपुट लेने वाले, ठीक है ना। तो चलो देखते हैं इसकी वर्किंग, देखते हैं, समझते हैं कैसा होगा। तो देखो यहाँ पर मैंने एक एसी सोर्स लगाया और ये मैंने यहाँ पर क्या कर दी, एक एसी वेवफॉर्म बना दी, ठीक है। ये क्या करेगा, इस एसी को लो वैल्यू में कन्वर्ट कर देगा। लेट्स से कि मुझे एक मोबाइल चार्जर करना है, तो मोबाइल चार्ज करने के लिए मुझे कितना चाहिए, पाँच वोल्ट, और घर में सप्लाई कितना होता है, टू थर्टी का। तो ये टू थर्टी वोल्ट को कन्वर्ट कर देगा किसके अंदर, पाँच वोल्ट की एसी में, ठीक है, क्लियर इतना। नाउ अब जब ये पाँच वोल्ट का एसी में कन्वर्ट हो गया, अब मुझे इसको क्या करना है, डीसी में कन्वर्ट करना है। तो देखो यहाँ पर हमने लगा दिया डायोड। देखिए अब काम कैसे होगा, इसको बड़े ध्यान से देखिएगा। जब एसी की पॉजिटिव साइकिल आएगी, ये वी इन कहाँ का वोल्टेज बता रहा हूँ मैं, यहाँ का, ये वाला जो वोल्टेज होगा यहाँ का, इसको मैं यहाँ पर बना देता हूँ, ये रहा वी इनपुट, ये रहा, ठीक है। तो जब एसी की पॉजिटिव साइकिल आएगी, पॉजिटिव साइकिल आने का मतलब क्या हुआ कि ये वाला जो एंड है वो पॉजिटिव होगा और ये वाला एंड क्या होगा, नेगेटिव। तो उस केस में आप देखो कि डायोड का जो पी टर्मिनल है वो किससे कनेक्ट हो गया, पॉजिटिव से, और डायोड का जो एन टर्मिनल है वो किससे कनेक्ट हुआ, नेगेटिव से। इसको हम क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड बायसिंग। इसको हम क्या बोलते हैं, जब हम इसको पॉजिटिव और इसको नेगेटिव से कनेक्ट करते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड बायस, ठीक है। और इसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, रिवर्स बायस। तो डायोड हमारा कौन से सेगमेंट में एंटर करा है, फॉरवर्ड बायस के अंदर, मतलब इसके अंदर से करंट फ्लो होगा। हाँ, तो डायोड हमारा यहाँ पर फॉरवर्ड बायस में एंटर कर गया। फॉरवर्ड बायस में एंटर करा तो इसके अंदर से क्या होने वाला है, अभी एक करंट फ्लो करने वाला है, कैसे, इस डायरेक्शन में। तो करंट की डायरेक्शन क्या आउटपुट में, एक्स से वाई। और जब भी किसी रेजिस्टेंस के अक्रॉस से करंट फ्लो करता है तो हमको ओम्स अंकल बोलकर गए हैं कि V is equal to कितना होगा, आई इंटू आर, ठीक है। तो आर उसका रेजिस्टेंस और डायोड में से करंट फ्लो किया लेट से I D, तो आउटपुट वोल्टेज कितना हो गया, I D into are, ठीक है। तो हमको आउटपुट मिलेगा। अब देखिए आउटपुट कैसा मिलेगा, जैसे जैसे आपका करंट बढ़ेगा वैसे वैसे आपका वोल्टेज भी बढ़ेगा ना। तो यहाँ पर देखो ये करंट आपका क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो सेम वे में यहाँ पर भी क्या होगा, आपका आउटपुट वाला वोल्टेज भी क्या होगा, बढ़ेगा। मतलब कि ये इनपुट वाला वोल्टेज बढ़ेगा तो इसके करस्पॉन्डिंग करंट बढ़ेगा, और वो करंट बढ़ेगा तो आउटपुट में भी क्या होगा, हमको वोल्टेज मिलेगा। सिंपल सा लॉजिक है। नाउ फिर क्या हुआ, जब यहाँ पर नेगेटिव हाफ साइकिल आई, ये आई एसी की नेगेटिव हाफ साइकिल, तो नेगेटिव हाफ साइकिल में ये टर्मिनल क्या हो गया, नेगेटिव, और ये टर्मिनल क्या हो गया, पॉजिटिव, ठीक है। तो अभी देखो एन किससे कनेक्टेड है आपका, पॉजिटिव से, और पी किससे कनेक्टेड है, नेगेटिव से। तो इसको हम क्या बोलते हैं, रिवर्स बायस। और रिवर्स बायस के अंदर डायोड में से कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा है, मतलब यहाँ से कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। अभी करंट अगर जीरो तो वोल्टेज कितना होगा आउटपुट में, जीरो। तो यहाँ पर देखो वोल्टेज कितना हो गया, जीरो, ये हो गया जीरो। फिर वापस से जब यहाँ पर देखो पॉजिटिव हाफ साइकिल आई, ठीक है, वापस से जब ये पॉजिटिव हुआ, पीरियोडिकली एसी के अंदर क्या होता है, पॉजिटिव नेगेटिव का खेल चलता रहता है, ठीक है, एक बार पॉजिटिव फिर नेगेटिव फिर पॉजिटिव फिर नेगेटिव। तो जब ये पॉजिटिव साइकिल आई तो अगेन देखो ये आपका फॉरवर्ड बायस हो गया, फॉरवर्ड बायस हो गया तो वापस से हमको क्या मिला, आउटपुट मिला और अगेन ये कितना हो गया यहाँ पर आपका जीरो। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि एसी की जो हाफ साइकिल है उसको हम लोगों ने क्या कर लिया, कन्वर्ट कर लिया, मतलब कि हमने इसका नेगेटिव पार्ट हटा दिया। तो अभी हमको जो आउटपुट में करंट मिल रहा है उस करंट की सिर्फ एक डायरेक्शन है। कौन सी डायरेक्शन है, एक्स से वाई वाली डायरेक्शन। सर्किट में अगर देखें तो, और वेव फॉर्म में अगर देखोगे तो सिर्फ पॉजिटिव डायरेक्शन में आपका क्या हो रहा है, करंट फ्लो कर रहा है। और करंट अगर एक डायरेक्शन में फ्लो करता है तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डीसी बोलते हैं, ठीक है। और हम लोगों ने एक्चुअल में जो डीसी देखा हुआ है वो इस तरह का है, बट ये तो इससे काफ़ी डिफरेंट है। तो अभी जब मैं हाफ फुल वेव पढ़ाऊंगा आपको उसके बाद मैं बताऊंगा कि इसको इसमें कैसे कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। तो अभी के लिए हम लोग देख सकते हैं कि इस सर्किट ने हमारा क्या करा, आधी वेव को कन्वर्ट कर दिया। लेकिन इस सर्किट के साथ एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज क्या है कि हमारा जो आधा साइकिल है वो तो वेस्ट जा रहा है, आधी जो पावर है, आधी जो एनर्जी हमारी वो क्या हो रही है, वेस्ट जा रही है। इसका तो हम कोई यूज ही नहीं कर पा रहे, ठीक है। तो इसकी जो एफिशिएंसी है वो मैक्सिमम कितनी हो सकती है, 50%। इसकी एफिशिएंसी मैक्सिमम कितनी हो सकती है, 50%। 50% का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। और हम नहीं चाहते कि एनर्जी का हमारे लिए लॉस हो, तो हमको एक ऐसा डिवाइस बनाना पड़ेगा जो इस हाफ को नहीं, पूरी की पूरी वेव को क्या कन्वर्ट करे, कन्वर्ट करके दे। तो उसके लिए हमारे पास आता है यहाँ पर Full Wave Rectifier. तो चलिए देखते हैं हम लोग Full Wave Rectifier का सेटअप कैसा होगा। चलिए तो Full Wave Rectifier हम लोग देख लेते हैं। Full Wave Rectifier का जो डायग्राम है वो इस तरह का अरेंजमेंट होता है। यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर होता है, लेकिन यहाँ पर एक सेंटर टेप्ड ट्रांसफार्मर होता है। हाफ वेव में हमने जो ट्रांसफार्मर यूज किया था उसके आउटपुट में कितने थे, दो वायर से। यहाँ पर कितने होंगे, एक, दो और तीन वायर। इसको हम बोलते हैं सेंटर टेप्ड ट्रांसफार्मर, ठीक है। अब देखिए इस सेंटर टेप्ड ट्रांसफार्मर में हमने क्या करा कि ऊपर एक डायोड लगाया डी वन, नीचे एक डायोड लगाया डी टू, और बीच में हम लोगों ने यहाँ पर क्या लगा दिया, एक रेजिस्टेंस, ठीक है। तो एक डायोड जो होगा वो पॉजिटिव हाफ साइकिल को कन्वर्ट करेगा, सेकंड जो डायोड होगा वो क्या करेगा, नेगेटिव हाफ साइकिल को कन्वर्ट करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक बहुत ही वैलिड सा आपका क्वेश्चन बनना चाहिए कि सर अगर हम इसी डायग्राम में, इसी डायग्राम में अगर हम लोग क्या करें, यहाँ पर एक डायोड लगा दें ये, तो क्या ये Full Wave की तरह काम नहीं करेगा क्या, ठीक है ना। क्यों हम लोग सेंटर टेप ट्रांसफार्मर का यूज कर रहे हैं, ठीक। तो चलो इसका थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं। तो अपन ने देखा कि जब पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगी तो करंट ऐसा फ्लो करेगा, ठीक है। करंट कैसा जा रहा है आउटपुट में, एक्स से वाई। तो लेट से कि क्या हो गया आपका पॉजिटिव डायरेक्शन को हमने माना एक्स से वाई की डायरेक्शन। लेकिन जब देखिए कि ये जो पोलैरिटी है वो चेंज हुई, ये पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव हो गया, तो देखो इसका जो पी है वो पॉजिटिव से कनेक्ट हुआ, तो अब डायोड कौन सा काम करेगा, ये वाला, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज अगर आप देखोगे तो ये डायोड क्या हो गया आपका नेगेटिव, तो ये डायोड अगर नेगेटिव हो गया तो ये क्या हो गया आपका ओपन। आई बात समझ में, इसमें से तो कोई करंट फ्लो ही नहीं करेगा। तो करंट चलो मान लो इधर से अगर निकल भी गया तो इधर तो जाएगा ही नहीं, तो करंट यहाँ पर जनरेट ही नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये जो पॉजिटिव हाफ साइकिल है ये भी यहाँ पर जनरेट नहीं होगी पहले वाले केस में। दोनों केस में आपका करंट क्या होगा, जीरो, क्योंकि जब ये डायोड ऑपरेट करेगा तो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है, और जब ये ओपन होगा तो ये डायोड क्या करेगा, आपका काम करेगा। तो दोनों ही केस में आप देखोगे कि सर्किट आपका क्या होगा, ब्रेक होगा। तो इसलिए हम लोग इसके अंदर चेंज नहीं कर सकते। अब इस प्रॉब्लम को देखो इसने कैसे सॉल्व किया, इसको ध्यान से समझना आप कि ये वाली जो हमारी प्रॉब्लम थी कि दोनों ही केस में हमारा जो करंट है वो कितना हो रहा है यहाँ पर जीरो, ठीक है। इस प्रॉब्लम को इसने कैसे सॉल्व किया, चलिए इसको एनालिसिस करते हैं अपन इसका, ठीक। देखिए जब एसी की पॉजिटिव हाफ साइकिल आई, वी इन कहाँ का वोल्टेज बता रहा हूं मैं, इस जगह का, ये जो यहाँ पर वोल्टेज होगा इसको वी इन बोल रहा हूँ, ठीक है। तो पॉजिटिव हाफ साइकिल आई, ये हो गया आपका क्या पॉजिटिव, ये हो गया क्या नेगेटिव। देखिए डी वन डायोड जो है इसका जो पी है वो किससे कनेक्ट हो गया, पॉजिटिव से, ठीक है। पी अगर पॉजिटिव से कनेक्ट होता है तो इसको हम क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड बायस, मतलब डी वन आपका क्या हो गया, फॉरवर्ड बायस। सिमिलरली यहाँ पर अगर आप देखोगे तो डी टू का जो पी है वो किससे कनेक्ट हो गया, नेगेटिव से, तो ये कौन से बायस में चले गया, रिवर्स बायस। रिवर्स बायस में से डायोड में से कोई करंट फ्लो नहीं करता, तो ये किसकी तरह एक्ट करेगा, एक ओपन सर्किट की तरह। तो मतलब कि इसके अंदर से कोई करंट फ्लो नहीं करेगा। लेकिन ये वाला जो है वो किसकी तरह एक्ट करेगा, एक शॉर्ट सर्किट की तरह, और इस सर्किट के अंदर क्या होगा, इस डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा। ये नीचे तो करंट आएगा नहीं क्योंकि ये तो ओपन है, तो करंट सारा का सारा कहाँ जाएगा, इधर, कौन सी डायरेक्शन में, एक्स से वाई की डायरेक्शन में। और लेट से कि एक्स से वाई की डायरेक्शन को हम क्या बोल रहे हैं, पॉजिटिव डायरेक्शन, ठीक है ना। तो जब पॉजिटिव हाफ साइकिल आई तो आउटपुट में हमको क्या मिला, यहाँ पर एक वोल्टेज मिल गया, ठीक है। चलिए नाउ जब नेगेटिव हाफ साइकिल आएगी तब क्या होगा, ध्यान से देखो, ये हो गया आपका नेगेटिव, ये हो गया आपका पॉजिटिव, ठीक है। अब जब ये नेगेटिव हुआ तो पी कनेक्ट हो गया किससे, नेगेटिव से, तो ये हो गया आपका क्या, रिवर्स बायस में। और ये वाला आपका किसमें हो गया, फॉरवर्ड बायस में, क्योंकि इसका देखो पी किससे कनेक्ट हो गया, पॉजिटिव से। फॉरवर्ड बायस में ये किसकी तरह एक्ट करेगा, एक शॉर्ट सर्किट की तरह, और ये किसकी तरह एक्ट करेगा, एक ओपन सर्किट की तरह। तो अब यहाँ से कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, करंट कहाँ से फ्लो करेगा, पॉजिटिव से करंट चलेगा, ठीक है, इधर जाएगा, ऊपर जा नहीं सकता, तो करंट क्या होगा, इस डायरेक्शन में मुड़ जाएगा, यहाँ पर मुड़ जाएगा, ठीक है। तो देखो करंट की डायरेक्शन क्या है, पहले जो करंट की डायरेक्शन थी वो भी क्या थी आपकी, एक्स से वाई। अभी भी जो करंट की डायरेक्शन है आउटपुट में वो क्या है आपका, एक्स टू वाई, मतलब कि करंट की डायरेक्शन के अंदर कोई चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। एसी में तो करंट की डायरेक्शन चेंज हुई है, लेकिन जो डीसी है, जो आपका आउटपुट है, इनपुट में चेंज हुआ है बट आउटपुट में यहाँ पर कोई चेंज नहीं हुआ, तो हमको आउटपुट कैसा मिल गया, अगेन देखो इसी डायरेक्शन में मिल गया, ठीक है। फिर वापस से सेम प्रोसेस रिपीट हुई कि जब ये पॉजिटिव हुआ, ये नेगेटिव हुआ, तो अगेन ये डायोड काम करेगा, ये डायोड क्या हो गया, बंद हो गया, ठीक है। तो अगेन हमको क्या मिलेगा, output positive, then again negative cycle आएगी तो अगेन हमको क्या मिल रहा है, आउटपुट पॉजिटिव। तो देखिए आप जितनी भी साइकिल्स आ रही सभी में हमको क्या मिल रहा है, एक सिंगल डायरेक्शन में आउटपुट में करंट मिल रहा है। तो ये जो हमारा एसी था जो डायरेक्शन को चेंज कर रहा था, इस डायरेक्शन चेंज को हमने क्या कर दिया, इसकी मदद से रिमूव करवा दिया। मतलब कि अभी जो डायरेक्शन चेंज हो रही थी एसी की, उसको हमने क्या करवा दिया, रिमूव करवा दिया, ठीक है ना। इस वाले केस में कौन ऑन था आपका, डी वन जो था वो फॉरवर्ड बायस था, और डी टू जो था वो क्या था आपका, रिवर्स बायस।
और जब नेगेटिव साइकिल आई तो D1 क्या हो गया आपका रिवर्स बायस और D2 क्या हो गया आपका फॉरवर्ड बायस। तो ये चीज़ देखो यहाँ पर हुई है, ठीक है। अब मेन क्वेश्चन ये आता है हमारा, पहली चीज़ कि इसका फ़ायदा क्या है। इसकी एफिशिएंसी आप देखिए कि पूरी की पूरी वेव को कन्वर्ट कर रहा है, मतलब इसके अंदर जो लॉस होगा वो बहुत कम होने वाला है, ठीक है। अगर हम आइडियल केस में बात करें, अगर हम लोग एज्यूम करें कि डायोड्स हमारे क्या है, आइडियल है, और आइडियल डायोड्स के लिए ही हमने यहाँ पर क्या बनाई है, ये वेवफॉर्म बनाई। तो अगर हम ऐसा एज्यूम करें कि डायोड हमारे क्या है, आइडियल है, तो उस केस में आप देखोगे कि यहाँ पर हमारी जो एफिशिएंसी होने वाली है वो कितनी होने वाली है, हंड्रेड परसेंट, मतलब कि यहाँ पर लॉस कितना हो गया आपका, जीरो। तो ये इसका क्या होता है आपका एडवांटेज। लेकिन एक प्रॉब्लम अभी भी हमारे साथ यहाँ पर है। हमने देखा था कि डीसी का मतलब तो ये होता है कि भाई डीसी में तो आपका क्या मिलना चाहिए, इस तरह का करंट मिलना चाहिए, लेकिन करंट हमको क्या मिल रहा है इस तरह से। तो देखो डीसी आपकी दो तरह की होती है, एक होती है आपकी कांस्टेंट डीसी, एक होता है क्या कांस्टेंट डीसी, एक होता है आपका वेरिंग डीसी, ठीक है। कांस्टेंट को ही हम एक्चुअल डीसी बोलते हैं, तो ये तो हो गया आपका कांस्टेंट डीसी का एग्जाम्पल, ठीक है। और ये आपका जो वेरिंग डीसी होता है वो ऐसा हो गया, ये ले लो, ये जो वेरी कर रहा है, ठीक है। बट डीसी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हमको जो आउटपुट मिल रहा है इसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही है। लेकिन अगर मान लो मुझे इस आउटपुट को इस कांस्टेंट डीसी में कन्वर्ट करना है तो कैसे करें, तो इसके लिए हमारे पास एक और अरेंजमेंट होता है जिसको हम बोलते हैं फिल्टर सर्किट, ठीक है। फिल्टर सर्किट को अगर हम क्या करें, इसके आउटपुट में लगा दें, तो वो फिल्टर सर्किट ये वाली जो वेवफॉर्म है इसको हमको थोड़ा सा ऐसा करके दे देगा, ये देखो ये ऐसा करके दे देगा ये, तो आप देखोगे कि लगभग आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर एक कांस्टेंट आउटपुट मिलने वाला है, ठीक है। लगभग आपका क्या होगा, एक कांस्टेंट आउटपुट आपको मिलने वाला होगा। तो इसके लिए हमको यहाँ पर एक एक्स्ट्रा सर्किट यूज़ करना होगा, फिल्टर सर्किट। तो फिल्टर सर्किट को किसी और वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले। तो आज के वीडियो में हम लोगों को यही डिस्कस करना था कि रेक्टिफायर्स कैसे काम करते। चलिए इसका थोड़ा सा हम लोग प्रैक्टिकल एस्पेक्ट भी समझ लेते हैं। जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा कि डायोड अगर हमारा क्या है, आइडियल है, तो उस केस के लिए हम लोगों ने वेवफॉर्म को डिस्कस किया। बट डायोड अगर हमारा प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल डायोड का मतलब क्या होता है, देखो एक और बार ध्यान से आप इसको समझिए कि अगर हम मेरे पास एक डायोड है, प्रैक्टिकल डायोड है, तो प्रैक्टिकल डायोड में क्या होता है कि जब हम P को पॉजिटिव और N को नेगेटिव से कनेक्ट करते हैं तो इसके अंदर क्या होता है, करंट फ्लो होता है। लेकिन करंट फ्लो होना स्टार्ट होता है एक थ्रेशोल्ड वैल्यू के बाद। तो सिलिकॉन डायोड के लिए कितना होता है, पॉइंट सेवन वोल्ट। मतलब कि जब ये वोल्टेज, ये वाला जो वोल्टेज है वो पॉइंट सेवन से ज़्यादा होगा तभी इसमें से क्या होगा, करंट फ्लो होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। और रिवर्स के लिए तो आपका सेम कंडीशन है कि इसको आपने पॉजिटिव इसको नेगेटिव किया तो करंट नहीं फ्लो होगा। तो इसका मतलब क्या है कि जब ये फॉरवर्ड बायस में होगा तब भी करंट ऐसा नहीं है कि जैसे ही ये फॉरवर्ड में आया तो करंट फ्लो होने लग गया, जैसे ही हम लोग इस थ्रेशोल्ड वैल्यू को क्रॉस करेंगे उसके बाद ही क्या होगा, करंट फ्लो करेगा। तो अभी के लिए अगर हम लोग यहाँ पर मान ले कि डायोड हमारे क्या है, यहाँ पर रियल डायोड है, तो रियल डायोड है तो जब तक ये थ्रेशोल्ड वैल्यू नहीं आती तब तक करंट फ्लो नहीं करेगा। तो चलो देखते हैं। तो जब देखो ऐसी की पॉजिटिव हाफ साइकिल आई, ठीक है, तो पॉजिटिव हाफ साइकिल में हमको पता है कौन सा डायोड काम करेगा, ये डायोड काम करेगा। लेकिन जब तक इस पॉजिटिव की वैल्यू लेट से कि थ्रेशोल्ड की मैंने लाइन बना दी है यहाँ पर पॉइंट सेवन और ये माइनस में पॉइंट सेवन की, ठीक है, तो जब तक ये वोल्टेज, ये वाला जो इनपुट वोल्टेज है, ये जब तक कि इस लाइन को क्रॉस नहीं कर जाए, मतलब कि 0.7 वोल्ट को क्रॉस नहीं कर जाए, तब तक आउटपुट हमारा कितना होगा, जीरो। तो आउटपुट अभी कितना है, जीरो, ठीक है। जैसे इसने 0.7 को क्रॉस किया तो आउटपुट क्या हुआ, बढ़ना स्टार्ट हुआ, ठीक है। फिर देखो जैसे ये इस पॉइंट पर पहुंच गया तो वापस से आउटपुट क्या, इनपुट क्या हो गया आपका 0.5 से कम, तो यहाँ पर करंट कितना हो गया, जीरो, ठीक। फिर जब ये नेगेटिव डायरेक्शन में आया तो नेगेटिव डायरेक्शन में ये डायोड ने काम करना बंद किया, इसने काम करना चालू किया, ठीक है, फिर से हमको आउटपुट मिलेगा। लेकिन अगेन देखो जब ये नेगेटिव में 0.7 की लाइन को नीचे क्रॉस करेगा तब तक तो हमारे पास क्या होगा, कोई भी आउटपुट नहीं होगा। जैसे इस लाइन को क्रॉस करके नीचे आया तो वापस से हमको क्या मिला, यहाँ पर आउटपुट के अंदर वेवफॉर्म मिली। तो आप देखोगे कि यहाँ पर जो रियल वाला डायोड है उसके अंदर आउटपुट के अंदर जो वेवफॉर्म आ रही है उसका कुछ पोर्शन मिसिंग है, ठीक है, कुछ पोर्शन के लिए हमको आउटपुट क्या मिल रहा है, जीरो मिल रहा है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर इसकी जो एफिशिएंसी होगी वो 100% नहीं होगी। एफिशिएंसी नियर टू 85% के आसपास आपकी क्या होती है, एफिशिएंसी होती है। कुछ ना कुछ लॉस हमेशा यहाँ पर होगा due to forward biasing of diode. तो अगर हम आइडियल डायोड नहीं यूज़ करते, आइडियल होता ही नहीं है पहली चीज़, प्रैक्टिकल डायोड अगर हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो ये प्रॉब्लम हमको यहाँ पर क्या करना होती है, फेस करना होती है। इसका एक और सॉल्यूशन यहाँ पर होता है, इसके लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं एक, अ, फोर डायोड वाला अरेंजमेंट। वो हमारे सिलेबस का पार्ट में नहीं है इसलिए हम लोग उसको डिस्कस नहीं करेंगे। तो I hope आपको ये पूरा टॉपिक यहाँ तक समझ में आया होगा। ये बड़ा ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, अ, सेमीकंडक्टर में, और स्पेशली इस ड्यूरेशन में कि जब कोविड की वजह से काफ़ी सिलेबस हमारा रिड्यूस कर दिया गया है, तो वहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक हो जाता है पूछने लायक ट्वेल्थ बोर्ड के अंदर, वो यही टॉपिक होता है आपका। तो इसको वीडियो को एक बार और अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। I hope आपको पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। और कोई भी डाउट आता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।